Homologous series of alkane, alkene and alkyne. तो Carbon एटम है वो उनकी एक ऐसी प्रॉपर्टी है, वो लिंक हो जाते हैं आपस में और बहुत लंबी चेन बनाते हैं। ये इनकी प्रॉपर्टी है, सबसे अलग ही है। जैसे कहते हैं कैटिनेशन, मतलब Carbon दूसरे Carbon से अटैच होकर एक लंबी सी वो चेन बना देगा। तो carbon atom can be linked together to form a chain of varying length. The chain can be, ये जो चेन बनाएगा वो, वो ब्रांच हो सकती है, मतलब Carbon से Carbon अटैच हो जाएगा, सीधी लाइन में भी अटैच होते चले जाएंगे या वो ऊपर नीचे भी अटैच होते चले जाएंगे, ब्रांचिंग बना देंगे। तो हाइड्रोजन एटम और other atoms on these carbon chain can be replaced by any of the functional group. कोई फंक्शनल ग्रुप है जो Carbon अटैच है वन बाय वन, उसमें हाइड्रोजन के साथ हाइड्रोजन भी अटैच है उनसे, तो वो फंक्शनल ग्रुप हाइड्रोजन को रिप्लेस करके खुद वहाँ अटैच हो सकते हैं और उसकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाएंगी, क्योंकि जो फंक्शनल ग्रुप है उसकी प्रॉपर्टी भी फिर डोमिनेट करती है। तो प्रेजेंस ऑफ फंक्शनल ग्रुप कौन, जैसे कि अल्कोहल है, वो डिसाइड करेगा कि प्रॉपर्टी क्या होगी Carbon Compound की। जो फंक्शनल ग्रुप होता है उसी की प्रॉपर्टी वो Compound शो करता है। तो फंक्शनल ग्रुप जो हाइड्रोजन या उसे दूसरे किसी Compound को वहाँ से हटा के वहाँ पर अटैच हो जाते हैं और एक लंबी लाइन में वो सीरीज बना सकते हैं, चेन बना सकते हैं। जैसे कि पहला methyl C H three O H methyl alcohol, C two H five O H ethyl alcohol. तो ये सारे अल्कोहल के सीरीज़ के हैं, तो इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ सिमिलर है। Such series of compound in which the same functional group होता है और उसमें बीच में जो for same functional group substitute for hydrogen in a carbon atom is called homologous series. Homologous series का मतलब ये है कि इसमें उसमें एक ही फंक्शनल ग्रुप है और वो चेन बीच में बढ़ती बढ़ती चले जा रही है, तो वो उसकी Homologous Series है। Same functional group substitute for hydrogen in a carbon chain, जैसे कि एल्केन सी एच मीथेन है, सी एच फोर है, ईथेन, तो उसी का सीरीज बढ़ती चली जाएगी। जैसे एल्कीन है, ईथीन, प्रोपीन, ब्यूटीन, तो ये उसकी Homologous Series है। ऐसे ही एल्काइन की ईथ आइन, मतलब इसमें तीन ट्रिपल बॉन्ड है, तीन ट्रिपल बॉन्ड मतलब ये तीन इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग है, तीन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होगी एल्काइन में।
All the member of homologous series इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ सेम होंगी, एक जैसी ही होंगी। तो Homologous series का मतलब ये है कि इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ सेम होंगी, क्योंकि इनके फंक्शनल ग्रुप जो होता है वो डोमिनेट करता है, उसी की प्रॉपर्टीज़ जो है वो Compound की प्रॉपर्टीज़ होंगी। इसमें सेम फंक्शनल ग्रुप होगा, जो Homologous series है उसमें फंक्शनल ग्रुप सेम होगा, उसी उसमें वो चेन बढ़ती चली जाएगी तो वो होमोलोगस होगा। होमोलोगस होमोलोगस मतलब एक जैसा, और एक जैसा होने का मतलब यही है कि उसकी जो फंक्शनल ग्रुप है उसमें कोई चेंज नहीं आना है, बीच में लंबी चेन होती चली जानी है, क्योंकि Carbon से Carbon अटैच होने की ये अलग प्रॉपर्टी है Carbon की, तो Carbon से Carbon अटैच होते चले जाएगी और फंक्शनल ग्रुप सेम रहेगा। अगर फंक्शनल ग्रुप सेम है तो उनकी प्रॉपर्टीज़ भी सेम रहेंगी, केमिकल प्रॉपर्टीज़, तो वो बनाएंगे एक Homologous series.